Hello friends, welcome to your channel HARU Geomatics. आज हम GNSS लेक्चर सीरीज का लास्ट लेक्चर देखेंगे, जिसके अंदर हम देखेंगे Applications of GPS। इसके अलावा जो भी हमारे पास gategeomatics के अंदर GNSS के टॉपिक्स थे वो हमने सारे कवर किए हुए हैं और मुझे पूरा विश्वास है कि इससे ज़्यादा बाहर आपसे कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा G N, GNSS के अंदर। तो इसके अलावा अगर कोई भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो लगता है मुझे, मैं क्विज के अंदर डालता हूँ और आपको रेगुलर आप मेरे telegram channel पर क्विजेस देख सकते हो। तो आज हम जो लेक्चर स्टार्ट करने वाले हैं उसके अंदर हम Applications of GPS पढ़ेंगे। वैसे तो हमें पता है कि आजकल GPS जो है हर जगह यूज़ होता है, हर एक मोबाइल फ़ोन में GPS होता है। जैसे कि अगर हम किसी को लोकेशन शेयर कर रहे हैं, व्हाट्सएप पे लोकेशन शेयर कर रहे हैं, तो वो GPS की हेल्प से कर रहे हैं हमारे पास। और इसके अलावा GPS जो है, पहले तो हमें पता है कि military पर्पज़ के लिए यूज़ होता था, बट अब क्या ये सिविलियन के लिए भी अलाउड कर दिया गया था और इसका मतलब कि बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हुआ और हर एक फील्ड में ज़्यादातर इसका यूज़ होता है। जैसे कि अगर मान लीजिए military हो गया या फिर रिसोर्स मैनेजर हो गया, remote sensing GIS हो गया, या फिर सर्वेयर्स के लिए mapping के लिए हो गया, तो हर एक जगह मतलब कि इसका यूज होता है और उसी के पॉइंट्स को मतलब कि डीप में हम पढ़ेंगे इसमें, और जिससे कि अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है तो हम उसको ईजिली कर पाएँगे। तो सबसे पहले हमें पता है कि GPS से हम क्या-क्या चीज़ निकाल सकते हैं, अपनी पोजीशन निकाल सकते हैं। किसी भी अर्थ सरफेस पर किसी की लोकेशन पर हम अपनी जो है वर्ल्ड वाइड में अपनी पोजीशन हम निकाल सकते हैं किसी भी टाइम पर, क्योंकि हर एक टाइम पर हमें मिनिमम चार सैटेलाइट चाहिए होती हैं अपनी एक्यूरेसी के साथ पोजीशन निकालने के लिए, तो वो चार सैटेलाइट्स हमें मिल ही जाती हैं। अब GPS का जो एप्लीकेशन रेंज है, अगर देखा जाए कहाँ कौन-कौन से फील्ड में हम GPS का यूज़ करते हैं, जैसे military हो गया, रिसोर्स मैनेजर्स हो गए, सर्वेयर्स हो गए, या फिर कहीं पे भी animal cells who wants to know their location, मतलब वो अपनी लोकेशन को अगर निकालना चाह रहा है तो GPS की हेल्प से किसी भी टाइम पे और कहीं पर किसी भी लोकेशन पर वो अपनी पोजीशन निकाल सकता है। जैसे कि मान लीजिए नियरेस्ट एयरपोर्ट कौन सा है, क्योंकि आजकल हर एक मोबाइल फ़ोन में हम इसका यूज़ करते हैं। अगर आप मैप खोलोगे, नियरेस्ट बैंक देखोगे, नियरेस्ट हॉस्पिटल देखोगे, या कोई भी ऐसी चीज़ देखोगे तो वो किसकी हेल्प से हो रहा है, GPS की हेल्प से हो रहा है हमारे पास। क्योंकि सैटेलाइट्स हमारे पास अवेलेबल होती हैं, फ़ोन में रिसीवर रहता है, वो सैटेलाइट से सिग्नल्स को रिसीव करता है और फिर अपनी पोजीशन या नियर बाई की पोजीशन वो बता देता है। तो जो भी हमारे पास नियर बाई हॉस्पिटल हो गया, उसकी भी पोजीशन हम लोकेट कर सकते हैं with the help of GPS। GPS जो है वो डिफेंस में बहुत ज़्यादा यूज होता है, उसके navigation या Surveying applications में। अब स्पेस की जितनी भी मिशंस हैं तो उनको मतलब कि लोकेशन के हिसाब से चलना पड़ता है, या फिर Aviation फील्ड में बहुत ज़्यादा अगर अच्छा एग्जांपल लेना है तो वो है Aviation फील्ड, क्योंकि हर एक एयरप्लेन की जो पोजीशन है, उसकी लोकेशन है, उसको हम ट्रैक करते रहते हैं, मॉनिटर करते रहते हैं, तो वो सब किसकी वजह से होता है? GPS की हेल्प की वजह से होता है हमारे पास। So GPS is extremely used in defence, navigation and surveying applications. In addition to geoscience for measuring accurate time and frequency required for ionospheric and atmospheric studies, मतलब कि स्टडी पर्पज के लिए भी कि कितना एरर उसमें अंदर आ रहा है, आयनोस्फेरिक कंडीशंस को स्टडी करने के लिए, या फिर हमारे पास क्लाइमेट चेंज क्या है, पोलर मोशन के लिए, अर्थ रोटेशन रेट के लिए, mapping एंड ग्रेविटी फील्ड के लिए, सिस्मो आयनोस्फेरिक इफेक्ट्स के लिए, और मोस्ट इम्पोर्टेंट क्या है हमारे पास कि ट्रांसपोर्ट, क्योंकि ये तो हमारे पास डेली यूज में होता है। जब आप कोई भी ड्राइविंग करते हो तो उसमें मोबाइल फ़ोन में आप लोकेशन ऑन करके या फिर मैप को खोल के अपनी फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंचते हो तो वो GPS की हेल्प से होता है। तो ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन पर्पज़ के लिए हमारे पास GPS का यूज होता है। एनवायरमेंटल मैनेजमेंट के लिए तो मतलब बहुत ज़्यादा वास्ट एरिया हो चुका है इसका GPS का, और बहुत ज़्यादा यूज होता है हमारे पास GPS. मतलब हर एक फील्ड में मान लीजिए इसका एप्लीकेशन है ही है GPS का। So GPS will soon be a part of overall utility of technology. GPS is today being used for a wide spectrum of applications in India by various organizations, and there are many applications of the GPS. So हम मोस्ट इम्पोर्टेंट जो applications हैं उनके बारे में देख लेते हैं। जैसे सबसे पहले होगा military पर्पज़। ये तो हमें पता ही है कि GPS जो है बेसिकली डेवलप जो यूएस ने किया था वो military पर्पज़ के लिए ही हमारे पास डेवलप किया था, बट बाद में इसका क्या सिविलियन यूज किया, बट हमें पता है कि इतनी ज़्यादा एक्यूरेसी ना मिल सके तो सेलेक्टिव अवेलेबिलिटी एक वर्ड देखा था हमने टर्मिनोलॉजी, जिसमें बताया था कि वो जानबूझ के वो टाइमिंग इन्फॉर्मेशन के एरर को इंक्लूड करते हैं, जिससे कि एक्यूरेसी थोड़ा कम अचीव होती है सिविलियन पर्पज़ के लिए। तो military पर्पज़ के लिए हमारे पास GPS वो है ओरिजिनली डेवलप हुआ था for real time military positioning जानने के लिए। Military के जो एप्लीकेशन है जैसे एयरबोर्न हो गया, नेवी पर्पज़ मतलब कि मैरीन सिस्टम के लिए, लैंड navigation के लिए, हर एक पर्पज़ के लिए मतलब कि डिफेंस पर्पज़ के लिए GPS का यूज होता था। अब जैसे military एयरक्राफ्ट हो गए, शिफ्ट्स हो गई, शिप्स हो गई, सबमरीन्स हो गई, टैंक्स हो गए, जीप जीप्स हो गई, इक्विपमेंट, ये सारा क्या GPS टेक्नोलॉजी के भरोसे होते हैं हमारे पास। मतलब कि इनका जो बेसिक navigation है या फिर इनका टारगेट डेजिग्नेशन है या क्लोज एयर सपोर्ट है, वेपन टेक्नोलॉजी है, मतलब हर एक चीज़ क्या GPS टेक्नोलॉजी के इक्विपमेंट जो भी होते हैं उससे ये यूज करते थे GPS टेक्नोलॉजी को। तो military पर्पज़ के लिए बेसिकली ये डेवलप हुआ था और उसका बहुत ज़्यादा वास्ट एप्लीकेशन है military. GPS is also used in the combatants, vehicles, aircrafts, missiles are deployed over unfamiliar and non-uniform terrain. देखो अगर आप डिफेंस पर्पज पर देखा जाए तो अगर कोई मिसाइल लॉन्च करता है तो उसको वो एग्जैक्ट लोकेशन पर कैसे गिरेगी, उसको कोऑर्डिनेट्स देने पड़ेंगे। और कोऑर्डिनेट्स मतलब कि उसकी लोकेशन, उस पॉइंट की लोकेशन देनी पड़ेगी, और वो पॉइंट की लोकेशन किसकी हेल्प से मिलते हैं, GPS की हेल्प से मिलते हैं। तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा है GPS का डिफेंस पर्पज़ के लिए। और इसी GPS का मिसयूज़ ना हो, इसकी वजह से सिविलियन को उतनी एक्यूरेट पोजीशन या एक्यूरेसी नहीं अचीव हो पाती है। It is also suitable for marking the position of mine fields and underground depots. तो मतलब कि हर एक चीज़ में इसका GPS का यूज होता है। तो military फील्ड में कैसे यूज होता है वो हमने चीज़ देख ली। अब क्या navigation पर्पज़ के लिए GPS टेक्नोलॉजी का कैसे यूज होता है। जैसे navigation का मतलब क्या है कि आप किसी भी ऑब्जेक्ट को ट्रैक कर रहे हो, मतलब कि उसकी आ, हर एक पॉइंट ऑफ टाइम इंफॉर्मेशन पे उसकी लोकेशन को ट्रैक कर रहे हो। तो navigation using GPS can save countless hours in the fields, मतलब कि बहुत सारे टाइम को सेव कर सकता है GPS navigation पर्पज़ के लिए। GPS technology helps with marine navigation, traffic routing, under water surveying, navigation in hazardous locations and their mapping. तो हर जगह मतलब कि navigation पर्पज़ के लिए भी GPS का बहुत यूज होता है, Surveying पर्पज़ के लिए, ट्रैफिक राउटिंग के लिए, mapping के लिए। तो मतलब कि GPS तो आपको पता ही है कि हर जगह ही है आजकल। तो GPS navigation जैसे हेलीकॉप्टर्स हो गया, व्हीकल्स हो गया या शिप हो गया, can provide an easy means of navigation with substantial savings. तो बेसिकली हमारे पास GPS जो navigation हम करते हैं GPS के सैटेलाइट्स की हेल्प से, तो बहुत ज़्यादा टाइम सेविंग होता है हमारे पास। और अगर कोई भी चीज़ है हमारे पास अंडर वाटर, उसको भी हम लोकेट कर सकते हैं up to the 100 metre simply by scaling coordinates from a map. तो हम अप टू 100 मीटर तक अंडर वाटर भी जा सकते हैं विद मतलब के going directly to the site. अब जैसे एग्जांपल्स हो गया, रोड इंटरसेक्शन का एग्जांपल लेते हैं, कॉर्नर पोस्ट का लेते हैं, प्लॉट का एंटर्स का लेते हैं, एक्सीडेंट साइट्स का लेते हैं, या फिर जियोलॉजिकल फॉर्मेशन, जितनी भी ये सारी चीज़ें हैं वो हमारे पास GPS की हेल्प से हम इनको लोकेट कर सकते हैं। मतलब कि कहाँ पे एक्सीडेंट हुआ है वो एक्सीडेंट साइट को हम लोकेट कर सकते हैं, या फिर रोड का इंटरसेक्शन कहाँ मतलब कहाँ पर है, वो सारी चीज़ें हम GPS की हेल्प से कर सकते हैं। इसका यूज़ जो है वो कमर्शियल फिशिंग में यूज कर सकते हैं। Fleets use it to navigate to optimum fishing locations and to track fish migrations, मतलब फिशिंग के लिए हम इसको यूज कर सकते हैं। And it is also helpful for the automatic vehicle location. Means अगर आप देखोगे कि हम्म, आजकल की जो गाड़ियां हैं वो मतलब ऑटोमेटिक आ रही हैं, तो उसमें भी जो लोकेशन इन्फॉर्मेशन है, जो भी मैप खुलता है वो किसकी हेल्प से होता है हमारे पास, जो भी उसको नेविगेट किया जा रहा है, मतलब उस गाड़ी को नेविगेट किया जा रहा है कि वो कहाँ कहाँ मूव कर रही है, वो भी GPS टेक्नोलॉजी की हेल्प से हो रहा है।
तो हमारे पास navigation पर्पज़ है जो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे पास GPS की हेल्प से। जैसे कि ऑलरेडी बता दिया, आप मैप खोल के आप अपने डेस्टिनेशन तक पहुँच सकते हो और वो आपको डायरेक्शन देगा, टाइमिंग इन्फॉर्मेशन देगा, कितना मतलब के ट्रैफिक है उसकी इन्फॉर्मेशन देता है। और उसके अलावा हमारे पास ऑटोमेटिक रूट मतलब कि कौन सा शॉर्टेस्ट शॉर्टेस्ट रूट है, तो वो भी अपने आप वो GPS की हेल्प से अपना डिस्टेंस कैलकुलेट करके आपको नेविगेट कर सकता है अपने पास। और आजकल तो जैसे कार भी आप यूज करते हो तो वो आपको डायरेक्शन देता रहता है, टेक लेफ्ट टेक राइट, तो आप मतलब कि वॉइस कमांड से भी इसको ट्रैक कर सकते हो। तो GPS टेक्नोलॉजी जो है वो आपको मॉनिटर करती है और आपको जो भी बेस्ट रूट रहता है उसको प्लान करती है, मतलब कि navigation पर्पज़ को अगर आपको समझना है तो आपको अपना जो मैप ऑन करके एक से दूसरी जगह जाते हो या किसी शॉप में जाते हो, नियरेस्ट हॉस्पिटल में जाते हो, तो वो सब navigation पर्पज़ का हिस्सा है और वो GPS टेक्नोलॉजी की हेल्प से होता है हमारे पास। तो बहुत ज़्यादा मतलब कि GPS application का मेन एप्लीकेशन जो है वो navigation पर्पज़ है हमारे पास। उसके अलावा जैसे हमने GPS Surveying पढ़ा था, five types of GPS surveying पढ़ा था, स्टैटिक, काइनेमेटिक और रैपिड स्टैटिक पढ़ा था, आरटी के पढ़ा था, स्टॉप एंड गो पढ़ा था, वो मतलब कि Surveying था GPS Surveying. तो ऑब्वियसली हमारे पास GPS का यूज जो है वो अपना Surveying और mapping के लिए भी यूज होता है, जिससे कि हमारे पास एक्यूरेसी अचीव एक्यूरेसी जो है वो हाई अचीव होती है Surveying और mapping रिजल्ट्स की। And can be rapidly obtain by reducing the amount of equipment, मतलब कि एक तो रिसीवर चाहिए, ऊपर सैटेलाइट्स अवेलेबल हैं ही हमारे पास, और फिर जो लेबर आवर्स रहते हैं अदर कन्वेंशनल सर्वेइंग्स में वो भी अपने पास कम लगते हैं, मतलब कि क्योंकि एक हमारे पास रेफरेंस रोवर रहता है, सॉरी एक रेफरेंस रिसीवर रहता है, एक रोवर रिसीवर रहता है हमारे पास। तो रेफरेंस रिसीवर पे जो एक्यूरेसी रहती है वो ज़्यादा रहती है, और रोवर रिसीवर को डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पे हम Surveying के जो पॉइंट्स रहते हैं उनकी लोकेशन इन्फॉर्मेशन लेते हैं और फिर बाद में हम पोस्ट प्रोसेसिंग करके उसको करेक्ट कर सकते हैं। तो कहने का मतलब है कि जो लेबर आवर्स रहते हैं वो कम रहते हैं as compare to other conventional surveying. और इसके अंदर हमने ये चीज़ भी देखी थी कि GPS Surveying का जो बेनिफिट्स था कि विजिबिलिटी जो रहती है हमारे पास वो सही रहती है, हर टाइम पे अवेलेबल रहती है, जिससे कि हम इसको एक्यूरेसी के साथ अपनी इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं Surveying के लिए। तो हम GPS के हेल्प से किसी भी भी चीज़ की मतलब कि एक्यूरेटली और टाइमली mapping कर सकते हैं। और उसके साथ साथ हमें पता है कि GPS जो है वो थ्री जो पोजीशन रहती है हमारे पास वो बहुत ज़्यादा एक्यूरेटली प्रोवाइड करता है फॉर नेचुरल और आर्टिफिशियल फीचर्स जो कि हमारे पास मैप में डिस्प्लेड होते हैं, या फिर जो भी वर्ल्ड के माउंटेन्स हैं, रिवर्स है, फॉरेस्ट है, एंडेंजर्ड एनिमल्स हैं, प्रीसियस मिनरल्स है, या कोई भी रिसोर्स हो, उन सब का अगर हमें फीचर को जानना है, चाहे वो नेचुरली अवेलेबल हो या आर्टिफिशियल, तो उसकी जो पोजीशनिंग इंफॉर्मेशन अगर हमें निकालनी है तो वो एक्यूरेटली किसकी हेल्प से हम निकाल सकते हैं, GPS Surveying की हेल्प से या GPS की हेल्प से निकाल सकते हैं। ठीक है, GPS जो है वो हमारे पास और किस चीज़ के लिए यूज होता है, Surveying एंड mapping के लिए। जैसे हमारे पास कोई भी मैप कट ब्लॉक हो गया, रोड की अलाइनमेंट हमें बतानी है, एनवायरमेंटल हजार्ड्स जैसे लैंडस्लाइड हो गया, तो इसकी हम mapping कर सकते हैं। और फॉरेस्ट फायर हो गया, ये इंपॉर्टेंट है, ऑयल स्पिल्स हो गया, तो इन सब की mapping, mapping का मतलब कि उसको डेंसिटी की वाइज कह सकते हो या फिर हर एक चीज़ का अलग अलग है। जैसे फॉरेस्ट फायर आप डेंसिटी वाइज लोकेट कर सकते हो कि कहाँ पे ज़्यादा आग लगी है, कहाँ पे कम आग लगी है। लैंडस्लाइड की जो मीन्स नेचुरल डिजास्टर्स रहते हैं उनको मॉनिटर कर सकते हो, वो सब GPS की हेल्प से किए जा सकते हैं। उसके अलावा जो अगर हम Surveying की बात करें तो कैडेस्ट्रियल Surveying हो गया, या फिर कह लीजिए कैडेस्ट्रियल mapping हो गया, जो कि हाई डिग्री ऑफ एक्यूरेसी चाहिए। कैडेस्ट्रियल मतलब कि अगर आप किसी भी एरिया को डिवाइड कर रहे हो किसी भी दो पार्टी के बीच में, तो हमारे पास उनके बीच में लड़ाई ना हो, तो कैडेस्ट्रियल mapping मतलब कि एक्यूरेटली होना चाहिए। और हाई डिग्री ऑफ एक्यूरेसी किसकी हेल्प से होता है, GPS रिसीवर्स की हेल्प से कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए जो रिसीवर्स होने चाहिए वो हाई ग्रेड के होने चाहिए। अगर लो ग्रेड है तो मतलब कि एक्यूरेसी थोड़ी लो मिलती है हमारे पास, क्योंकि डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिसीवर्स भी हमने पढ़े थे, उनकी एक्यूरेसी के बेसिस पर क्लासिफिकेशन था और साथ के साथ उसके आ, उनकी फ्रिक्वेंसी के बेसिस पर भी था, तो वो चीज़ हमने देखी थी। तो अगर हमें हाई एक्यूरेसी चाहिए तो हमें बढ़िया और हाई ग्रेड के GPS रिसीवर्स यूज करने होते हैं। उसके साथ साथ हमारे पास कंटिन्यूस काइनेमेटिक टेक्निक्स भी अवेलेबल रहती है, जो टोपोग्राफिक सर्वेज में एक्यूरेटली लीनियर mapping कर सकती है हमारे पास। तो काइनेमेटिक मतलब कि मूविंग रहता है हमारे पास रोवर रिसीवर, और फिर अगर रियल टाइम काइनेमेटिक अगर हम यूज कर रहे हैं GPS सर्वे तो वो रियल टाइम में एक्यूरेसी अचीव कर सकते हैं, तो वो टोपोग्राफिक सर्वे के लिए यूज कर सकते हैं और लीनियर mapping को एक्यूरेटली हम कर सकते हैं। तो GPS रिसीवर का या फिर GPS टेक्निक का हमारे पास जो थर्ड इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन था वो था हमारे पास Surveying एंड mapping, और दूसरा जो था वो हमारे पास क्या था, navigation पर्पज, और फर्स्ट हमने देखा था military पर्पज। अब हम देखते हैं फोर्थ टाइप ऑफ एप्लीकेशन जिसके अंदर है हमारे पास Remote Sensing GIS में हम GPS का कैसे यूज कर सकते हैं। अब जैसे कि GIS हमने देखा था, जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम क्या होता है हमारे पास, कोई भी आ, मतलब कि जो हमारे पास रियल वर्ल्ड फीचर्स होते हैं उनको हम डिजिटल फॉर्मेट में चेंज करके इनपुट करते हैं एक GIS सॉफ्टवेयर कह लीजिए। वैसे तो इसके पाँच कंपोनेंट्स होते हैं, बट एक कंपोनेंट जो है सॉफ्टवेयर होता है, तो GIS एक सॉफ्टवेयर है। तो इसके अंदर क्या हम डिजिटल फॉर्मेट में जो कि हमारे पास ये इनपुट को लेता है, तो उसके बाद हम उसको एनालिसिस करके आउटपुट या क्वेरी या कोई भी एनालिसिस कर सकते हैं। तो GPS से जो डेटा मिलता है वो डायरेक्टली इनपुट होता है हमारे पास GIS सॉफ्टवेयर के अंदर, और फिर उसके बाद ये क्या है, उस डेटा को असेंबल कर असेंबल कर सकता है, स्टोर कर सकता है, मैनिपुलेट कर सकता है और फिर बाद में जियोग्राफिकली रेफरेंस जो इन्फॉर्मेशन रहती है उसको डिस्प्ले कर सकता है। मतलब कि GPS पोजीशनिंग जो इन्फॉर्मेशन रहती है वो प्राइम इनपुट होती है GIS सॉफ्टवेयर के अंदर। ठीक है, तो GPS का जो डेटा अवेलेबल होता है वो हम डायरेक्टली GIS ऑपरेशंस को उनको बेसिस पे मतलब कि इंटरपोलेशन करके डिफरेंट एनालिसिस कर सकते हैं GPS डेटा के ऊपर। और ये भी पॉसिबिलिटी है हमारे पास कि GPS की जो पोजिशनिंग डेटा रहता है हमारे पास उसको इंटीग्रेट करके इंटरपोलेट करके Remote Sensing मेथड से उसकी mapping कर सकते हैं। जैसे जियो रिसोर्सेज हो गया हमारे पास, उसको हम फोटोग्रामेट्री या एरियल स्कैनिंग या फिर वीडियो टेक्नोलॉजी, तो इसकी हेल्प से हम क्या mapping कर सकते हैं। ठीक है, और GPS जो है हमारे पास वो फोटोग्रामेट्री को मतलब कि जियो रेफरेंस करने में हेल्प करता है। जो भी हमारे पास फोटोग्राफ्स हैं उनको अगर आप जियो रेफरेंस करोगे तो GPS डेटा का यूज कर सकते हो आप। ठीक है, ये तो हमारे पास फोटोग्राफ्स की मैं बात कर रहा हूँ। अगर आपको मान लीजिए जो भी एरियल कैमरा, क्योंकि एरियल फोटोग्राफी करना है तो उसमें कैमरा यूज होता है, तो जो उसके कोऑर्डिनेट्स हैं, जो उनके मतलब कि इंफॉर्मेशन है कैमरा की पोजीशन की, वो भी आप GPS की हेल्प से कर सकते हो और डेटा डिटरमाइन कर सकते हो। जो एरियल सर्वे navigation आप करते हो, मतलब कि अगर आप ड्रोन सर्वे कर रहे हो या एरोप्लेन से कर रहे हो तो उसकी जो लोकेशन इन्फॉर्मेशन है वो GPS टेक्नोलॉजी की हेल्प से कर सकते हो। कर सकते हो क्या मतलब कि करते ही हो, GPS ही आजकल ज़्यादातर यूज होता है क्योंकि एक्यूरेसी ज़्यादा अचीव होती है हमारे पास। तो हमारे पास GPS जो है वो GIS डेटा कैप्चर के लिए बहुत इफेक्टिव टूल है हमारे पास। तो GPS जो भी डेटा मतलब कि रिसीव करता है, स्टोर करता है या फिर लोकेशन इन्फॉर्मेशन जो भी होती है, आप उसको कंप्यूटर के साथ इजीली अटैच या लिंक कर सकते हो। उससे फिर आपको जो भी डेटा का ट्रांसफ़र है सॉफ्टवेयर के अंदर कर सकते हो, वो भी ज़्यादा मतलब कि एरर के बिना, मतलब एक्यूरेसी के साथ आप GPS डेटा को सॉफ्टवेयर के अंदर इनपुट कर सकते हो। तो वही मैं बात कर रहा था, GIS में आप GPS डेटा का यूज कर सकते हो। और जो GPS है वो हमारे पास GIS Environment के लिए मतलब कि एक्सेप्टेड है और हमारे पास प्रूवन है कि डेटा कलेक्शन और जो डेटा मेंटेनेंस या जो भी इंफॉर्मेशन होती है GPS की वो GIS Environment के लिए एक्सेप्टेबल है और प्रूवन भी है हमारे पास। अब जैसे कि GIS डेटाबेस होता है जो कि बहुत लार्ज नंबर ऑफ डेटा को स्टोर करता है और फिर उसको मॉनिटर और मेंटेन भी करता है, तो वो GPS का जो लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा होता है उसको एक्यूरेटली और टाइमली GIS डेटाबेस के अंदर स्टोर किया जा सकता है और फिर उसको यूज करके एनालिसिस या जो भी हमें आउटपुट रिजल्ट चाहिए होता है वो हम अचीव कर सकते हैं। तो कहने का मतलब है कि ये Remote Sensing, जैसे हमने देखा एरियल फोटोग्रामेट्री, Remote Sensing भी सिमिलर है हमारे पास। उसका जो भी जो रेफरेंसिंग हो गया या फिर आप किसी भी पोजीशन जैसे कैमरा हो गया, एरोप्लेन्स हो गया, उनका जो लोकेशन इन्फॉर्मेशन को आप गैदर कर सकते हो GPS टेक्नोलॉजी की हेल्प से। और GIS का तो हमने यूज़ देख ही लिया कि GPS डेटा का क्या बेनिफिट है GIS सॉफ्टवेयर के अंदर, तो वो मतलब कि बहुत इंपॉर्टेंट है GPS का जो एप्लीकेशन है GIS सॉफ्टवेयर के अंदर, ठीक है। तो जो फिफ्थ एप्लीकेशन है वो Aviation है। अब जैसे कि हम बार-बार बात कर रहे थे Aviation, Aviation बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मतलब कि इसका यूज GPS टेक्नोलॉजी का Aviation पर्पज़ के लिए होता है हमारे पास, ठीक है। कैसे होता है वो देख लेते हैं एक बार। अब जैसे कि हमने स्टार्टिंग में बात की थी कि कोई भी समुद्र है, आप उस समुद्र के बीच में बोट लेकर पहुँच गए और आपको पता ही नहीं है कि, क्योंकि एकदम प्लेन सा दिखता है आपको, कर्वेचर ऑफ अर्थ की वजह से वो बहुत दूर तक मतलब पानी पानी दिखता है, तो आप अपने आप को नेविगेट नहीं कर सकते हो। सिमिलर है हमारे पास Aviation पर्पज़ के लिए कि आप हवा में एरोप्लेन में हो, अब आपको कैसे अपनी डेस्टिनेशन पर पहुँचा जाए, तो वो किसकी हेल्प से होता है, GPS टेक्नोलॉजी की हेल्प से, क्योंकि आप अपने आप को नेविगेट करने के लिए कैपेबल होते हो। तो एविएटर्स जो है हमारे पास या फिर जो पायलट्स होते हैं हमारे पास, वो GPS टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं अपने आप को नेविगेट करने के लिए। अब navigation कर सकते हैं अपने आप को, तो उनकी जो सेफ्टी है और जो एफिशिएंसी है वो फ्लाइट की इंक्रीज हो जाती है हमारे पास, ठीक है। तो जो पायलट्स होते हैं अपने आप को नेविगेट करके अपने डेस्टिनेशन जो भी आपको एयरपोर्ट रहता है वहाँ तक पहुँचते हैं, क्योंकि हर एक एरोप्लेन का जो एक रूट जो पाथ है वो डिसाइडेड रहता है, जिससे कि एक्सीडेंट्स ना हो और सेफ्टी को ध्यान में रख के हमारे पास वो प्री डिटरमाइंड रहता है और फिर उसको नेविगेट किया जाता है, मॉनिटर किया जाता है, जिससे कि कोई एक्सीडेंट ना हो। तो जो navigation होता है वो किसकी वजह से होता है, GPS टेक्नोलॉजी की वजह से। Satellite navigation provides accurate aircraft location anywhere on और नियर द अर्थ। तो मतलब कि एक्यूरेटली वो अपनी लोकेशन को फाइंड आउट कर लेते हैं। और जैसे कि पता है GPS जो है ग्लोबली कवरेज है हमारे पास, मतलब कि अर्थ सरफेस के कहीं पर भी किसी भी लोकेशन किसी भी पॉइंट पे आप अपनी पोजीशन निकाल सकते हैं। तो जब आप नियर और नियर और ऑन द अर्थ देखा जाए तो आप कहीं पर भी अपनी लोकेशन निकाल सकते हैं। सिमिलरली आप एयरक्राफ्ट की लोकेशन जो फ्लाई करती है उससे आप मॉनिटर कर सकते हैं, नेविगेट कर सकते हैं खुद को, और जो भी ऑब्स्टेकल्स होंगे तो उसको क्लियर कर सकते हैं हमारे पास, ठीक है।
और जैसे कि एयरक्राफ्ट की जो navigation है मतलब कि उनकी जो टाइमली लोकेशन इन्फॉर्मेशन है, वो आप किसी भी अदर एयरक्राफ्ट तक पहुँचा सकते हो, ट्रांसमिट कर सकते हो। और फिर एयर ट्रैफिक कंट्रोलर रहता ही है हमारे पास, जिससे कि कोई भी एक्सीडेंट ना हो तो वो आपको कंट्रोल कर सकते हैं, मॉनिटर कर सकते हैं, क्योंकि आपकी इंफॉर्मेशन, लोकेशन इन्फॉर्मेशन हर एक एरोप्लेन की पता रहती है। और जैसे कि हमने देख लिया कि Aviation पर्पज़ में जैसे GPS बहुत ज़्यादा यूजफुल है, वैसे ही हम ये भी बात कर चुके हैं कि एरोप्लेन्स का एक स्टैंडर्ड पाथ रहता है जिसमें वो फ्लाई करते हैं या मूव करते हैं। तो ऐसे ही हमारे पास GPS टेक्नोलॉजी का यूज करके वो और नए और एफिशिएंट एयर रूट्स बना रहे हैं, जिससे कि इसको ज़्यादा एक्सपेंड किया जा सके और GPS टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा यूजफुल हो रही है हमारे पास Aviation पर्पज़ के लिए। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है हमारे पास, जहाँ मोस्टली यूज होता है GPS टेक्नोलॉजी। इसके अलावा क्या है, अब हमारे पास Environment पर्पज़ के लिए GPS का यूज कर सकते हैं। तो GPS टेक्नोलॉजी का Environment में कैसे यूज होता है, mapping करके, मतलब कि सर्वे एरिया जो डिजास्टर एरियाज हैं उनको सर्वे या मैप करके, तो उससे जो एनवायरमेंटल फेनोमेनाज होते हैं, जैसे फॉरेस्ट फायर हो गया, ऑयल स्पिल हो गया, कहीं पे हरिकेन्स आ रहा है, तो इन सबको क्या मॉनिटर किया जा सकता है with the help of GPS technology. तो उसके Environment को मॉनिटर किया जा सकता है, ठीक है। और ये भी पॉसिबल है हमारे पास कि जो भी नेचुरल डिजास्टर है उनकी वजह से सबमर्ज्ड हुआ है या फिर कहीं पर भी चेंज हुआ है, अल्टर हुआ है, तो वो अपनी लोकेशन को फाइंड आउट कर सकते हैं। वो किसकी वजह से, GPS टेक्नोलॉजी की वजह से, ठीक है। अब Land Surveying का एग्जांपल लेते हैं। Land Surveying के अंदर GPS जो है वो हमारे पास पिन पॉइंट साइट या फिर पॉइंट पॉइंट लोकेशन अपने Land Surveying के अंदर बता सकता है। अब जैसे एक और एग्जांपल लिया गया है, जैसे कि इंडियन ओशियन रीजन में 2004 में एक हरिकेन सुनामी हुई थी। तो जो भी ग्लोबल डिजास्टर्स रहते हैं उनके लिए जो रिलीफ एफर्ट्स रहते हैं उनकी लोकेशन पता करना और फिर बेस्ट वे बेस्ट रूट को फाइंड आउट करना, तो मतलब कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे पास GPS. अगर हम इसका एप्लीकेशन देखें Environment या किसी भी ग्लोबल नेचुरल डिजास्टर के अंदर, तो जो भी स्ट्रक रहते हैं हमारे पास उनको फाइंड आउट करने में GPS टेक्नोलॉजी बहुत हेल्पफुल रही है और उसका यूज भी आजकल बहुत ज़्यादा ही होता है GPS टेक्नोलॉजी का। अब जैसे मान लीजिए कोई फ्लड आ गया या फिर फॉरेस्ट फायर हो गया, तो उसको मॉनिटर करने के लिए क्या GPS टेक्नोलॉजी का यूज़ कर सकते हैं। तो एरियल स्टडी जो है वो बहुत हेल्पफुल रही है हमारे पास, मतलब हेल्पफुल तो रही है, बट कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो एरियल स्टडी है, डेंस फॉरेस्ट है, फ्लड है, उसके बीच में हम नीचे नहीं पता कर सकते हैं क्या है क्या नहीं है। फ्लड के नीचे एरियल स्टडी से हम आ, नहीं जा सकते। तो some of the most impenetrable वो सब जो फाइंड आउट किया जाता है वो GPS टेक्नोलॉजी की वजह से किया जाता है। तो GPS technology to evaluate an areas wild life हो गया, टेरेन हो गया या फिर ह्यूमन इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, वो GPS टेक्नोलॉजी की हेल्प से उसको हम इवेलुएट कर सकते हैं। अब जैसे हमने छः एप्लीकेशन देख लिए और जो हमारे पास मोस्ट मतलब कि अनदर एप्लीकेशन जो है GPS का वो कहाँ यूज हो सकता है, Geodesy के अंदर। अब जैसे जियोडेटिक सर्वे होता है, जियोडेटिक सर्वे का मतलब है कि जो कर्वेचर ऑफ अर्थ है उसको कंसिडर किया जाता है सर्वे के अंदर। तो GPS जो बेस्ड अप्रोच है वो वाइडली यूज्ड है हमारे पास जियोडेटिक स्टडी ऑफ अर्थ के अंदर, क्योंकि जीडी जियोडेटिक Surveying के लिए GPS है वो बहुत इकोनॉमिक है हमारे पास और ईज ऑफ ऑपरेशन है जो most prefer most preferred positioning method है हमारे पास। मतलब कि जियोडेटिक Surveying अगर आप कर रहे हो या जियोडेटिक mapping कर रहे हो तो उसके अंदर आपको पोजिशनिंग इंफॉर्मेशन चाहिए और वो जो पोजिशनिंग इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप GPS टेक्नोलॉजी से निकाल सकते हो और वो बहुत हेल्पफुल रहती है और साथ के साथ वो इकोनॉमिकल भी रहती है हमारे पास। ठीक है, तो अब जियोडेटिक mapping की जो खासियत होती है वो ये है कि आपको हाई ग्रेड की या एक्यूरेटली इंफॉर्मेशन मिलती है। अब एक्यूरेसी चाहिए आपको तो हाई ग्रेड के जो GPS रिसीवर्स होते हैं या इक्विपमेंट्स होते हैं वो यूज़ करने पड़ते हैं जिससे कि आप पोजीशन एक्यूरेटली मेजर कर पाएँ। अब स्पेशली किस चीज़ के लिए, जैसे आपको हेलीकॉप्टर है या फिर लाइन ऑफ साइट जो है वो पॉसिबल नहीं है तो GPS को आप सेट कर सकते हो standard of accuracy and productivity, मतलब कि GPS को हमें हाई ग्रेड के इक्विपमेंट्स यूज करने पड़ेंगे जिससे कि एक्यूरेसी हाई अचीव हो सके हमें। तो GPS टेक्नोलॉजी अगर आप हाई ग्रेड के इक्विपमेंट यूज कर रहे हो तो GPS से जो भी पोजिशनिंग इन्फॉर्मेशन निकलेगी जियोडेटिक सर्वे के लिए तो आप उसको एक नए स्टैंडर्ड ऑफ एक्यूरेसी के लिए सेट कर सकते हो या फिर जो प्रोडक्टिविटी रहेगी। और साथ के साथ क्या है कि जो भी GPS सर्वे रहेगा, मतलब जो भी कैलकुलेशन रहेगी, पोजीशन डिटर्मिनेशन रहेगी, वो बहुत क्विकली और एफिशिएंटली होती है हमारे पास और डेटा को well within the accuracy achieve हम कर सकते हैं with in the millimetre accuracy. तो GPS survey basically geodetic survey के लिए हेल्पफुल रहती है हमारे पास with the achievement of high accuracy, but उसके लिए हमारे पास क्या है, हाई ग्रेड के GPS इक्विपमेंट यूज करने पड़ते हैं हमारे पास। ठीक है, तो ये हमारे पास जो सेवन्थ था वो Geodesy एप्लीकेशन था। अब लास्ट जो एप्लीकेशन है हमारे पास वो है हमारे पास Time measurement. उसके बाद हम एक नाइन्थ और देखेंगे जो Land Surveying एप्लीकेशन है।
तो हमें पता है कि GPS से हमें थ्री डी पोजीशन तो मिल जाती है, और जो हमने बोला है कि मिनिमम चार सैटेलाइट्स चाहिए होती हैं किसी भी पोजीशन की एक्यूरेसी अचीव करने के लिए। तो जो फोर्थ सैटेलाइट रहती है वो हमारे पास क्या इन्फॉर्मेशन देती है? टाइमिंग इन्फॉर्मेशन देती है। तो वही टाइमिंग इन्फॉर्मेशन मतलब कि जो वेरिएशन रहता है हमारे पास अर्थ सरफेस के ऊपर जो GPS रिसीवर्स रहते हैं और जो सैटेलाइट्स यूज करती हैं प्रिसाइज क्लॉक्स, उनके बीच को एरर जो रहता है उसको डिटरमाइन करने के लिए और उसको करेक्टिफाई करने के लिए, मतलब कि जो क्लॉक्स रहती हैं रिसीवर और सैटेलाइट्स की उनको सिंक्रोनाइज करने के लिए, ठीक है। तो उसी से हमारे पास क्या है, टाइमिंग इन्फॉर्मेशन हमें प्रोवाइड हो जाती है GPS की हेल्प से। तो ये लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड और एल्टीट्यूड मतलब एक्स वाई जेड तो देता ही देते हैं GPS हमें, बट इसके साथ साथ क्या है, ये हमारे पास अपॉर्चुनिटी रहती है कि GPS की हेल्प से हम टाइम की एग्जैक्टली इन्फॉर्मेशन गैदर कर सकें ऑन द ग्लोबल बेसिस, ठीक है। अब जैसे GPS जो सैटेलाइट्स रहती है वो मल्टीपल एटॉमिक क्लॉक्स मतलब कि प्रिसाइज क्लॉक्स रहती हैं, very precise time data information रहता है सिग्नल्स के अंदर जो ट्रांसमिट होता है GPS सैटेलाइट से, ठीक है। जो सिग्नल आता है वो हमारे पास GPS रिसीवर उसको डिकोड करके अपनी टाइमिंग जो इन्फॉर्मेशन है, लोकेशन इन्फॉर्मेशन उसको कैलकुलेट करता है और वो अपने आप को सिंक्रोनाइज करता है। हर एक रिसीवर जो है वो सिंक्रोनाइज करता है टू द एटॉमिक क्लॉक्स जो अवेलेबल रहती हैं सैटेलाइट से। तो मतलब कि टाइम को मेजर कर सकते हैं with the help of GPS technology. और वो जो टाइमिंग को डिटरमाइन करते हैं within the one billionth sorry hundred billionth of a second हम टाइम को डिटरमाइन कर सकते हैं without the cost of owning and operating atomic clocks. मतलब कि हमारे पास एटॉमिक क्लॉक्स ना होने के बावजूद हम hundred billions of a second का हम टाइम एक्यूरेसी या टाइम डिटर्मिनेशन कर सकते हैं। तो ये एक इम्पोर्टेंट एप्लीकेशन है हमारे पास GPS का, मतलब globally precise time measurement are achievable with the help of GPS technology. और ये हमारे पास ज़रूरी भी है सिंक्रोनाइज करने के लिए कंट्रोल और कम्युनिकेशन फैसिलिटीज़ के लिए। जैसे आप वायरलेस टेलीफोन या फिर डेटा नेटवर्क्स हो गया, वो हमारे पास GPS टाइम को यूज करता है, जिससे कि हमारे पास जो भी बेस स्टेशंस होते हैं उनको परफेक्टली सिंक्रोनाइज किया जा सके। क्योंकि इसकी जो एक्यूरेसी है और जो टाइम डिटर्मिनेशन है वो hundred billions of a second, एक सेकेंड के भी अगर आप हंड्रेड बिलियंस किया जाए तो उस हिस्से तक वो अपना टाइम को एक्यूरेटली सिंक्रोनाइज कर सकता है। मतलब कि एटॉमिक क्लॉक जो प्रिसाइज टाइम इन्फॉर्मेशन रखती हैं वो hundred billions of a second तक टाइम इन्फॉर्मेशन एक्यूरेसी रखती हैं। और ये हमारे पास कहाँ यूज होता है, और ये जो डिटर्मिनेशन है, टाइम डिटर्मिनेशन, वो किसकी हेल्प से होता है, GPS टेक्नोलॉजी की हेल्प से। और ये जो टाइम डिटर्मिनेशन करने के बाद जो इसका यूज़ होता है वो हमारे पास किस एप्लीकेशन में होता है, वो हमारे पास जो वायरलेस टेलीफोन हो गया, जैसे आप मोबाइल में बात करते हो या डेटा नेटवर्क्स हो गया, उसमें आपके जो बेस स्टेशन है उनको परफेक्टली सिंक्रोनाइज रखने के लिए इस टाइम जो GPS का टाइम इन्फॉर्मेशन होता है उसको यूज़ किया जाता है हमारे पास। और इससे जो हमारे पास मोबाइल हैंडसेट रहते हैं वो हमारे पास शेयर करते हैं लिमिटेड रेडियो स्पेक्ट्रम, जो कि बहुत एफिशिएंटली होता है हमारे पास। ठीक है, तो मतलब GPS का जो एप्लीकेशन है बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, इनके बेसिस पे पक्का क्वेश्चंस बनते हैं और बनेंगे हमारे पास गेट एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। तो हमने अब तक आठ एप्लीकेशन देखा GPS को, जो कि इंपॉर्टेंट से इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन थी। उसके बाद हम जो लास्ट एप्लीकेशन देख रहे हैं वो है हमारे पास Land survey applications. वैसे तो हमें पता है कि Surveying में हमारे पास GPS यूज होता है, बट Land surveying applications के अंदर क्या क्या चीज़ है वो देख लेते हैं एक बार। ठीक है, तो जैसे अब हमारे पास Land survey जो करते हैं उसमें हमारे पास जो कन्वेंशनल टेक्निक्स हैं वो तो यूज हो सकते हैं, उनको हम कंपेयर या कम्पीट कम्पीट नहीं कर रहे हैं यहाँ पे। हमारे पास पता है कि GPS जो है वो वाइड रेंज ऑफ एक्टिविटी के लिए यूजफुल है हमारे पास। तो जो Land survey करते हैं हम, अब छोटे एरिया का करते हैं, बड़े एरिया का करते हैं Surveying, बट वो डिपेंड करता है, मतलब कि जो एडवांटेज है GPS का यूज़ करना चाहिए अब Land surveying applications में या नहीं करना चाहिए, वो क्या है, तीन क्लासेस में डिवाइडेड है। ठीक है, क्योंकि इसमें Land surveying में ऐसा माना जाता है कि जो single receiver point positioning calculator या रिसीवर होता है वो इतना एक्यूरेट नहीं रहता है जो Land surveying के एप्लीकेशन को सेटिस्फाई कर सके। तो इसके बेसिस पे इन्होंने जो बेसिकली तीन हमारे पास क्लासेस में इनकी एप्लीकेशंस को डिवाइड किया गया है, जो कि आइडेंटिफाई की जा सकती है on the basis of range of relative accuracy. उनकी एक्यूरेसी के बेसिस पे इनका क्लासिफिकेशन है। जैसे सबसे पहले हमारे पास साइंटिफिक, साइंटिफिक के अंदर हमारे पास क्या better than one P P M parts per million होता है हमारे पास, वन इज टू टेन की पावर सिक्स होता है हमारे पास। तो वन पी पी एम तक की एक्यूरेसी अगर हमें अचीव हो रही है वो साइंटिफिक के अंदर होती है। तो सर्वे प्राइमरली encompasses those surveys undertaken for precise engineering, uh, deformation analysis and geodynamic. तो ये जो हमारे पास इंजीनियरिंग सर्वे हो गया हमारे पास, या फिर डिफॉर्मेशन का एनालिसिस करना है हमारे पास कि कितना चेंज हो रहा है वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली, तो बहुत माइन्यूट सा होता है, मतलब कि पार्ट्स ऑफ मिलीमीटर होता है। तो मतलब कि ये जो एक्यूरेसी है बेटर देन वन पीपीएम है, वन पार्ट्स ऑफ पार्ट्स पर मिलियन है तो वो किसके अंदर आती है? साइंटिफिक के अंदर। ठीक है, अगर मान लीजिए हमारे पास जो एक्यूरेसी नीडेड है वो है वन वन से टेन पी पी एम तक की, तो वो जो Surveying है, जियोडेटिक सर्वे हो गया हमारे पास, undertaken for the establishment, densification and maintenance of control networks to support mapping. तो ये जो यूज है, जैसे जियोडेटिक सर्वे है तो वो जियोडेटिक के अंदर आता है, जिसकी एक्यूरेसी जो है वन टू टेन पी पी एम तक होती है हमारे पास। और जो थर्ड जो क्लासिफिकेशन है वो हमारे पास जनरल Surveying, जिसकी एक्यूरेसी जो है वो लोअर देन टेन पी पी एम होती है। और इसके अंदर जो सर्वेज होते हैं, जैसे हमारे पास लोअर एक्यूरेसी सर्वेज हो गए, primarily undertaken for urban, cadastral, geophysical prospecting, G I S and other general purpose mapping application जो है वो जनरल Surveying के अंदर आता है। तो Land Surveying बेसिकली मतलब लैंड पर सर्वे करना, और टाइप्स ऑफ सर्वे भी लैंड ऑफ सर्वे होते हैं कि हम लैंड पर कौन कौन सा Surveying कर रहे हैं, बट उनका जो क्लासिफिकेशन है, क्योंकि बहुत सारे Surveying होती है हमारे पास, तो उसमें आ, उनका क्लासिफिकेशन तीन क्लासेस में किया गया है, वो भी उनकी एक्यूरेसी के बेसिस पे, जैसे लोअर देन टेन पी पी एम हो गया, वन टू टेन पी पी एम हो गया, और हमारे पास बेटर देन वन पी पी एम हो गया हमारे पास। ठीक है, वो चीज़ हमने देख ली। अब जैसे यूजर हो गया, जियोडेटिक और जनरल Surveying कैटेगरी में form the majority of the GPS user community, while scientific category user often provide the primary technology pull for the development of new instrumentation, maintain and processing strategy. मतलब कि नीचे के जो दो हैं, जैसे जियोडेटिक और जनरल Surveying कैटेगरी हो गई, वो GPS यूजर की कम्युनिटी को इंक्रीज करते हैं, मतलब कि जो भी GPS रिसीवर अवेलेबल हैं उनकी हेल्प से ये एक्यूरेसी को अचीव कर सकते हैं। बट साइंटिफिक कैटेगरी के अंदर क्या है कि बहुत ज़्यादा हाई लेवल की एक्यूरेसी चाहिए, बेटर देन वन पी पी एम, तो वो थोड़ा टेक्नोलॉजी को पुल करते हैं और मतलब कि डेवलपमेंट फेज में देखते हैं, जिससे कि नए इंस्ट्रूमेंट और उनकी जो प्रोसेसिंग स्ट्रेटेजी है वो हमें एक्यूरेसी के साथ अचीव जो है हाईली अचीव हो सके। तो बेसिकली समझने का मतलब ये था कि जो Land Surveying का एप्लीकेशन है वो जनरली तीन कैटेगरी में डिवाइडेड किया जाता है उनकी एक्यूरेसी के बेसिस पे। तो ये हमारे पास जो था वो G I S, sorry G P S का एप्लीकेशन था जो इम्पोर्टेंट था हमारे पास समझना, और इनके बेसिस पे हमारे पास gate एग्जाम्स में क्वेश्चंस देखे जा सकते हैं, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है और हर एक लाइन इंपॉर्टेंट थी इसके अंदर। ठीक है, तो हमें अच्छे से पढ़ना है, और अगर कोई भी डाउट होता है आपको पूरी G N S S lecture series में, अगर आपको पूरी GNSS लेक्चर में कोई सा भी डाउट होता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, और आप हमें हमारे साथ telegram channel पर भी जुड़ सकते हो।
तो Whatsapp channel पर भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हो। लेक्चर का आपको पीडीएफ नोट्स हमारे telegram channel पर मिल जाएगा और जिसका लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और नेक्स्ट लेक्चर में हम दूसरा टॉपिक स्टार्ट करेंगे जीपी gate geomatics का। और आप हमारे मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसके अंदर आपको previous years के एनालिसिस मिलेंगे, मॉक टेस्ट मिलेंगे और जो भी मैराथन क्लासेज होंगी वो आपको हमारी प्राइम मेंबरशिप के अंदर मिलेंगी। तो आपको अगर वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और harugeomatics के साथ अपनी gate geomatics की प्रिपरेशन करते रहिए। Thank you.